आज हम एक ऐसे QLED TV को unboxing करने वाले हैं जिसका नाम है the frame TV. ये टीवी अपने आप में इतना अनोखा है कि इस टीवी के साथ एक अलग से बेजल आता है ताकि इस टीवी को एक रियल फ्रेम में कन्वर्ट किया जा सके। आप में से बहुतों को पता है इस टीवी के बारे में, लेकिन मैं इस टीवी को अब क्यों unboxing कर रहा हूं? इसलिए कि ये सैमसंग का एक कंटिन्यूअस मॉडल है, तो 2023 से 2024 तक रहेगा मार्केट में। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं कुछ दिनों से YouTube पे the frame TV के ऊपर वीडियो देख रहा था, तो तभी मुझे पता चला कि बहुत लोगों को ये जानना है कि अगर मुझे फ्रेम मोड नहीं चाहिए, मैं ऑफ करके रखना चाहता हूं, क्या ये पॉसिबल है? तो जी हाँ, ये बिल्कुल पॉसिबल है दोस्तों। कुछ और भी लोग हैं जिनको ये जानना है कि अगर मुझे गेमिंग नहीं करना है एज पर पिक्चर क्वालिटी, क्या ये टीवी बेस्ट है कंपेयर टू सोनी? क्या ये टीवी बेटर ऑप्शन होगा? इसका जो प्राइस रेंज है क्या उस हिसाब से ये टीवी मेरे लिए बेस्ट होगा? इस तरह के बहुत सवाल है दोस्तों इस टीवी को लेके। तो चलिए ये सारे सवालों का जवाब हम देते हैं और उसके साथ साथ टीवी को unboxing भी करते हैं। जैसे ही हम बॉक्स को ओपन करते हैं, सबसे पहले हमें मिलता है एक क्विक सेटअप गाइड कि कैसे हम अपने टीवी को unboxing करें और सेटअप करें। उसके बाद आता है टेबल स्टैंड। इस टेबल स्टैंड का क्वालिटी मुझे डिसेंट लगा, लेकिन इसका बेस्ट पार्ट ये है कि ये टीवी के साथ बिना स्क्रू के ही लग जाता है, जैसे कि हमने सैमसंग 43 CU 8000 वाले वीडियो में आपको दिखाया था। इसके बाद हमें मिलता है एक पाउच जिसमें हमें एक रिमोट, एक इनविजिबल केबल जो वन बॉक्स को कनेक्ट करता है टीवी के साथ। उसके साथ हमें मिलता है एक पावर कॉर्ड जो वन कनेक्ट बॉक्स को पावर डिलीवर करता है, और उसी के साथ आपको वारंटी पेपर और मैनुअल बुक इस पाउच के अंदर देखने को मिलता है दोस्तों। लेकिन बात यहीं पर ही खत्म नहीं होता, बॉक्स के अंदर हमें दो और बॉक्स मिलता है, जिसमें से एक तो है वन कनेक्ट बॉक्स और दूसरा है zero gap wall mount bracket. तो पहले वन कनेक्ट बॉक्स को लेके बात करते हैं, क्योंकि सारा मसाला इसी के अंदर है दोस्तों। ये बॉक्स मेरे उम्मीद से काफी भारी है। जैसे ही मैंने इसे खोला तो इसका सारा इनपुट और आउटपुट मुझे यहीं पर दिख गया दोस्तों। सबसे पहले हमें मिला एक आउटपुट जो वन कनेक्ट बॉक्स को टीवी के साथ कनेक्ट करने में मदद करता है। उसके बाद हमें चार HDMI port देखने को मिलता है, जिसमें से HDMI port 120 हर्ट्ज के VRR को सपोर्ट करता है। इसी के साथ एक लैन और एक फाइबर ऑप्टिकल और एंटेना इनपुट देखने को मिलता है। इसी के बाद पावर इनपुट और दो USB पोर्ट भी साइड में देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दूसरे बॉक्स का। इस दूसरे बॉक्स में जीरो गैप वॉल माउंट है और zero gap wall mount basically हमारे टीवी को एक प्रीमियम लुक देता है और इसे द फ्रेम के तरह दिखने में भी मदद करता है दोस्तों। तो सारा काम करने के बाद अब हम टीवी को वॉल पे फिट कर चुके हैं। तो चलिए देखते हैं the frame TV को। इस टीवी का जो बेस्ट पार्ट है वो है इसका पिक्चर क्वालिटी, जो एक क्यू एलईडी टीवी है। क्वांटम डॉट डिस्प्ले का सबसे बेहतरीन जो सिचुएशन होता है कि वो 100% कलर प्रोड्यूस कर सकता है दोस्तों। लेकिन बात सिर्फ कलर पे आके खत्म नहीं होता दोस्तों। जब आप एक महंगा टीवी परचेस करते हो तब देखना पड़ता है कि ये कौन सा कौन सा वीडियो फॉर्मेट को भी सपोर्ट करता है। तो सबसे बेस्ट चीज है कि ये डॉल्बी विजन को सपोर्ट करता ही नहीं। ये TV basically H D R ten plus के साथ आता है, लेकिन जब भी आप प्राइम वीडियो या फिर नेटफ्लिक्स में आप डॉल्बी विजन वाले कंटेंट को भी देखते हो तब भी उस जगह पे ये टीवी काफी अच्छा परफॉर्म करता है कंपेयर टू डॉल्बी विजन। क्यों? क्योंकि ये टीवी 500 से भी ज्यादा नीट्स को सपोर्ट करता है। नीट ब्राइटनेस ज्यादा होने से कुछ नहीं होता दोस्तों, सब कुछ जो आज के डेट में आप देखते हो सारा कुछ के पीछे एक ही चीज है, वो है टीवी का प्रोसेसर। ये है सैमसंग का ए आई फोर के क्वांटम प्रोसेसर जो 16 बिट कलर मैप टेक्नोलॉजी के साथ थ्री डी कलर को भी प्रोड्यूस करता है, जो इस टीवी में असली जान डाल देता है दोस्तों। अब आते हैं इस वीडियो के सबसे शुरुआती क्वेश्चन पे, क्या इस टीवी के जो फ्रेम मोड है क्या इसे हम बंद कर सकते हैं? तो जी हाँ दोस्तों, मैंने यही बताया था कि जी हाँ। तो मैं बता देता हूं कि ये टीवी बेस्ड है मोशन सेंसर के ऊपर। अगर आप घर में नहीं होते और इसका मोशन सेंसर किसी भी तरह के मूवमेंट को डिटेक्ट नहीं कर पाता तो ये टीवी अपने आप ही ऑफ हो जाता है, स्टैंड बाय मोड में चला जाता है। अगर इसने फिर से मूवमेंट दिखाई दिया इसको तो ये टीवी एक फोटो फ्रेम में वापस से कन्वर्ट हो जाता है। तो आपने जैसा क्वेश्चन किया था क्या ये बिना फ्रेम मोड के चल सकता है, तो जी हाँ बिल्कुल चल सकता है। अब हम बात करते हैं इस टीवी के साउंड क्वालिटी की। तो अगर आप एक 43 इंचेस frame tv के बारे में बात करेंगे तो मैं बताऊंगा ये 20 वाटेज का है और नंबर ऑफ स्पीकर सिर्फ दो है। लेकिन वहीं पर अगर आप 55 इंचेस की टीवी की बात करते हो तो यहाँ पर आपको 40 वाटेज का साउंड आउटपुट देखने को मिलता है दोस्तों। नंबर ऑफ स्पीकर भी 4 है और जो सबसे मेन पार्ट है ये Dolby digital plus sound, specific sound और एडप्टिव साउंड, क्यू सिम्फनी, इस तरह के बहुत से फीचर्स से लेस है दोस्तों।
Fill me out with your smile. Like the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and
बहुत हो गया, अब तो कम से कम बता दो कि वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो सच में अच्छा लगा या फिर इंफॉर्मेटिव लगा तो मुझे एक कमेंट्स तो कर ही सकते हो। अगर कमेंट्स ना सही दोस्तों एक लाइक तो कर दो, भीख मांग रहा हूँ यार तुम लोगों के सामने। चलो जल्दी से जल्दी से लाइक कर दो और चलो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करना, मैं जरूर से एक अच्छा वीडियो लेके आऊंगा। और हाँ, अगर कुछ और जानना है तो जरूर से कमेंट्स कर देना यार, मुझे पता चल जाएगा कि मैंने क्या क्या नहीं कहा तुम्हें। तो जो जो बाकी रह गया वो हम सब आपस में डिस्कस कर लेंगे एक नए वीडियो के थ्रू। चलो बाय बाय, टाटा।